मेरा नाम ओम प्रकाश सैनी है और आपको स्क्रीन पे मेरे मोबाइल नंबर दिख रहे होंगे। आप किसी भी प्रकार के नोट्स के लिए मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। Thank you so much.
Hello students, आज हम क्लास टेंथ के चैप्टर नंबर फर्स्ट का 1.2 एक्सरसाइज में क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट देखिए, नंबर गिवन लिखा है 140, लेकिन इससे पहले हम क्वेश्चन समझते हैं क्वेश्चन क्या पूछना चाह रहा है। निम्नलिखित संख्याओं को अभाज्य गुणनखंडों के गुणनफल के रूप में व्यक्त कीजिए। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन अराइज होता होगा कि अभाज्य गुणनखंड क्या होते हैं। तो अभाज्य गुणनखंड से पहले हम ये समझे कि अभाज्य की संख्या क्या होती है। तो अभाज्य किसे कहते हैं? अभाज्य मतलब जिसे विभाजित नहीं किया जा सके। अभाज्य का मतलब क्या होगा? जिसे विभाजित न किया जा सके। अब विभाजित न किया जा सके का क्या मतलब है? जिसे विभाजित न किया जा सके मतलब ऐसा नहीं है कि इससे किसी भी संख्या से हम पूर्ण रूप से भाग नहीं दे सकते, लेकिन सिर्फ और सिर्फ दो संख्या ऐसी होती है जिससे ये विभाजित होता है। यह पूर्ण रूप से केवल और केवल दो संख्याओं से, केवल और केवल दो संख्याओं से विभाजित हो सकता है या हो सकती है, हो सकती है। यानी कि अभाज्य किसे बोलेंगे? जिसे विभाजित नहीं किया जा सके। ये तो इसका शाब्दिक अर्थ हो गया। और अगर गणित के हिसाब से देखा जाए तो यह पूर्ण रूप से केवल और केवल दो संख्याओं से विभाजित हो सकती है। और कौन सी दो संख्याएं होंगी? एक एक से व दूसरा दूसरे स्वयं से, या तो एक से विभाजित होगी या स्वयं से। जैसे मान लो इलेवन है, इलेवन या तो एक से पूरा पूरा भाग जाएगा इलेवन में, या फिर इलेवन का। ऐसे ही मान लो थर्टीन है, थर्टीन या तो वन से डिवाइड होगी पूरे तरीके से, या फिर आपका थर्टीन से डिवाइड होगी। इसलिए ऐसी संख्या को क्या बोला जाता है? अभाज्य। बात करें गुणनखंड की, तो गुणनखंड क्या होते हैं? देखो, कोई भी संख्या जिन जिन संख्याओं से विभाजित हो सकती है उन्हें क्या बोला जाता है? गुणनखंड। जिन संख्याओं से दी गई संख्या विभाजित हो सके, जिन संख्याओं से दी गई संख्या विभाजित हो सके वे संख्याएं दी गई संख्या की गुणनखंड होते हैं, दी गई संख्या के गुणनखंड होते हैं। जैसे बिल्कुल छोटी संख्या लेकर बताता हूँ, जैसे ट्वेल्व है, वन से पूर्ण रूप से विभाजित होती है, टू से भी पूर्ण रूप से विभाजित होती है, थ्री से भी पूर्ण रूप से विभाजित होती है, फोर से भी पूर्ण रूप से विभाजित होती है। इसके अलावा देखा जाए तो सिक्स से भी पूर्ण रूप से विभाजित होती है और ट्वेल्व से भी पूर्ण रूप से विभाजित होती है। अब यहाँ पर देखा जाए तो वन तो खैर सभी का गुणनखंड होता है, इसको तो हम छोड़ देते हैं साइड में। हम टू की बात करें, टू या तो खुद से विभाजित होता है या फिर वन से विभाजित होता है। थ्री भी या तो खुद से विभाजित होता है या फिर वन से विभाजित होता है। बाकी के जितने भी नंबर बच गए ये खुद से विभाजित होने के अलावा और वन से विभाजित होने के अलावा भी और भी अन्य संख्याओं से विभाजित हो सकते हैं। जैसे चार है, एक से विभाजित हो जाएगा, दो से हो जाएगा और चार से हो जाएगा। तो ये संख्या तो अभाज्य नहीं है, लेकिन ये दोनों कैसी संख्या है? ये दोनों कैसी संख्या है? अभाज्य संख्या है। तो इन, इनको क्या बोला जाएगा? इस संख्या के लिए अभाज्य संख्या भी है और गुणनखंड भी है, इसलिए इनको क्या बोला जाता है? अभाज्य गुणनखंड। यानी कि ऐसी संख्याओं से भाग देना जिनके बाद में और गुणनखंड नहीं किए जा सके। क्लियर है? तो इस तरीके की संख्याएं हमें ज्ञात करनी है किसके लिए? सबसे पहले हम ज्ञात करेंगे 140 के लिए। तो देखो हमारा नंबर कितना गिवन है, 140। अब इसका तरीका क्या है ज्ञात करने का, हम बिल्कुल इस तरीके से हम एक सीधी लाइन खींचेंगे और यहाँ पर एक लाइन इस तरीके से खींचेंगे। क्लियर है? तो सबसे छोटी संख्या देखी जाए जिसके और टुकड़े न किए जा सके, जिसको और विभाजित न किया जा सके, तो ऐसी संख्या दो है। अब देखेंगे कि दो से ये संख्या जो दी गई संख्या ये पूर्ण रूप से विभाजित होती है या नहीं होती है। तो जिन भी संख्याओं के लास्ट में जीरो, दो, चार, छः और आठ हो, वो हमेशा दो से पूर्ण रूप से विभाजित होती है। इसका मतलब इसके आखिरी डिजिट क्या है, आखिरी अंक क्या है, जीरो, तो ये दो से पूर्ण रूप से विभाजित होगी। और दो से पूर्ण रूप से विभाजित होगी तो देखो 140 में अगर आप दो का भाग दोगे 140 में आप दो का भाग दोगे तो कितने बार जाएगा? दो सन, दो सत्ते चौदह। तो यहाँ पर हमने लिख दिया चौदह और ये माइनस करेंगे, ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो और नेक्स्ट डिजिट क्या है अपना? ज़ीरो, जो कि दो से अगर डिवाइड करेंगे तो कितने बार होगा? ज़ीरो बार डिवाइड। तो यहाँ पर नंबर आ गया हमारा सेवेंटी। क्लियर है? फिर हम लास्ट डिजिट देखेंगे ज़ीरो है, यानी कि दो से डिवाइड होगा तो दो से इसमें भाग देंगे सेवेंटी में। देखो सेवेंटी में दो का भाग कितने बार जाएगा? दो दिया छः और एक बचेगा यहाँ पर और यहाँ ज़ीरो, दो पंजे दस। क्लियर है? तो यहाँ पर कितना आ गया? पैंतीस। अब पैंतीस में किस संख्या का भाग जाए? इसमें तीन का भाग जा सकता है या नहीं जा सकता? तो तीन का भाग जब जाता है जब दी गई संख्या के अंकों का योग भी तीन से विभाजित हो। यहाँ अंकों का योग कितना होगा? तीन और पाँच, आठ। आठ तो तीन, आठ में तो तीन का भाग जाता नहीं है। तो हम अगला नंबर सोचे तो अगला नंबर जो अभाज्य नंबर होता है वो होता है पाँच। तो पाँच के पहाड़े में पैंतीस आता है, पाँच पाँच सत्ते पैंतीस। अब सात तो खुद एक अभाज्य संख्या सात के और गुणनखंड नहीं किए जा सकते, तो इसमें भाग चला जाएगा सात का। तो देखो 140 के जो अभाज्य गुणनखंड हो गए वो क्या हो गए? दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा सात। अब देखो यहाँ पर दो दो बार आ रहा है तो दो को हम इस तरीके से लिख सकते हैं, दो की घात दो गुणा पाँच गुणा सात। तो ये हो गए 140 के अभाज्य गुणनखंड। तो हम इस लेवल पर आकर अभाज्य गुणनखंड को इस फॉर्मेट में लिखेंगे, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है 140 किसके बराबर होगा? दो की घात दो गुणा पाँच गुणा सात। ठीक है, तो नेक्स्ट जो इस क्वेश्चन का पार्ट है उसको हम अगले वीडियो में समझेंगे।